सिंदी दों से जूतेटेगा वजी वज्टी का पूरा का पूरा चरिक्तर देख लेता है क्या है क्या करने वाला है कुदधार देगा ना देगा किस लेवल का याद। कितने पैसे इसके पास, कैसा वरबार है, क्यों लेक जूता देख लेने से, वो सब कुछ देख लेता है, दर्ची का देखना आप लोग, दर्ची दूर से जलते हुए कपड़े देख अतर के ये पहचान लेता है, कि इस वहती का पैसा क्या खेल चल रहा है, कैसा मन होगा, सब सब कुछ जान लेता है, सब कुछ भाव लेता है, जिसको जो चाहिए, उसी की खोज नहीं करता है, जरना बहर रहा है ग्यान का, नदी बहर रही है, लेकिन हम डरते हैं, बोता लखाने से, कहीं दूप न जाएं, और जोब तक डरते रहेंगे, कुई नहीं, महला ही नहीं सक कैसे पहुँचाएगा कोई, किसी की ताकत नहीं है, जब तक हम समरपण नहीं करेंगे, तक कोई नहीं है जा सकता है, लेकिन बहुत बार अनुभावक्यर आसा की हुझे हो जाती है, कारण आसा लगी रहती ने शिकन के अंदर, आज ठीक नहीं हुआ, कल ठीक होगा, को कि पतनी मन गई, बहुत ज्यादा शगडावी की परश में लडाई करके रहती ही, को सब भिष्टे नाप्र दोस्तार है, आते ही हैं, तो बहुत रहे रहे कि बड़ा प्रमात्मा ने आपके उपर ठपाकी, कुछ नितर वो मजा करते हैं, और तो सच बोलते हैं, मजात में नदर आने लगता है, एक इंतरा में उपने कहा कि अरे कुछ तुमारे साथ का बड़ गए तिया परमात्मा ने, तुमारी पतली चलीगी, बड़ा कलेश करती थी, बड़ी परेशान करती थी, परमात्मा ने तुमारी सुन ली, अब दुबार साधी मत कराना, लेकिन वो दूसरी आएगी वो उजे शुख देगी, अनुबह बड़ा कड़वा है, हम सोच रहे हैं, इसार कट रहे हैं, कि पहली वाली दुख दे रहे हैं, उसे वाली शुख देगी, अनुबह अलग कहरे रहा है, लेकिन जो उसके अतर आसाच सिपी हुई है, पाने की आसा, चाहज की जासा, वो उसे भर्मित कर रही है, उसे दूसरी दिशा दे रही है, उसे दूसरी और ले जा रही है, इसी प्रकार से उस प्रमात्मा का रस्त है, उसके नाम का रस्त है, उसकी ताकत का रस्त है, हम यह चाहते हैं, कैसे ही प्रमात्मा प्राप्ति हो जाएगा, उस भी नहीं करना पड़ेगा तेकिन उसके प्रवादमा की प्राप्ति के लिए आमें उसके अंदर उतरना ही पड़ेगा उसके अंदर खोना ही पड़ेगा इस तरह से नहीं प्राप्त हो पाएगा एक वारेक तैरना सीखने के लिए जाने लगा ऑन्नोंने कहा कि मुझे तैराग की तलास की, अच्छा तैराग घूंडा और उसको समर्पन कर दिया कि मुझे तैराग कर दिया आप, वो मुझे आप से सीखना है, वो लेकर के गया नजी के अंदर जो ही नदी के अंदर उनने पैर रखा, वहां शीडियां थी, वोपनी चिकनाई उपत थी, वो चिकनी हो गई थी, जल्ब के कारण से, तो चिकनी हो गई थी, जो ही पैर रखा, पैर निशल गया, नदी के अंदर गिरने की बजाए वो शीडियों के उपर निंगर गया, पाग वापस निकल करके अरे अगर नदी की तरफ यह जाता तो में डूर भी जाता और आज तो राम नम सत्य ही हो गया होता तो वह भाग आया धर पे कि अग्म है जब तक मुझे तैरना नहीं आजाएगा तब तक मुझे वहां नहीं जाओगा लेकिन जब तक वहां नहीं जाएगा जल के अंदर तैरना कैसे आएगा कोई कैसे सीख सकता है चारभाई के उपर बैट करके तैरना कोई कैसे परश के उपर लेट करके तैरना सीख सकता है कोई कैसे गाड़ी के अंदर बैट करके तैरना सीख सकता है अगर तैरना है तो जल के अंदर नहीं उत्रा उसे तैरना नहीं आ सकता कितने भी कोशिश करता रहे कितना भी भोजता रहे मुदिया पाएगा कारण है कारण यह है कि अनुबब में ही हो पाएगा एक मुदा आपने देखा होंगी लास तर्फी भी वो तैरता रहता है जब तक हम हाथ पेर मारते हैं तब तक डूपने की कोशिश रहती है लेकिन जब हम समर्बना कर देते हैं वो देखते हैं जो जैसा जिस्क ड़ए से चलता है बहता चलादा का है तो उपर तैरने लगता है कोई ज़्यादा बड़ा कारिया नहीं है तो तैरने का यो कुछ बड़ा अस्तरिया में केल है आप कोई भी भासा सीखिए कोई भी काम सीखिए कोई भी कारिये चीदिए अगर आपने उपको 10-20 वर्स वद कर दिया तो आप नहीं कर पाईए कितनी भी कोशिश की दिए लेक क्यों उसर वहाविक है सब को आता है बस खोड़ा कुल कुछ बेढ़ा होता है कुछ भंग से आता है उसलोग दूपता बिना तैरमा आने के कारण लोग दूपते हैं भै के कारण अंदर में भैग को जाता है लोग डूपते हैं थकावट के कारण, लोग डूपते हैं मन के कारण, लेकिन ऐसा नहीं कि तैरना नया आयोड डूप गया, क्योंकि हर जिव आध पैर माता है, जो पसुंतर भी तैरना देती, ये तो जिव है, ये तो इंसान है, ये तो मनुस्य है, लेकिन वो तैरना नहीं क अगर आपको तैरना है तो जल के अंदर नहीं तरफ़ाएंगे कि तouse तक मेर बाधी तो ठाल की पाइगा है कि तुध रहना ते उन्टक अससाक कि इता आग है टोट्री लुथ जो आपको सास्तों के अंदर नहीं, जीवन के अंदर ले जा सके उतार सकें, उसकी तलास की दिये, जो आपको पुस्तों के अंदर नहीं, आपको प्लुभों के अंदर उतार सकें, जब तक आप उसकी प्राप्ति नहीं कर पाएंगे, जब तक आप उसकी तलास नहीं कर पाए जब तक आपके साथ को यह ऐसा तयाद नहीं होगा, जब तक क्योंकि भाव, सद्धा, परेद, सणागती यह सबद अगड़े, आपको लगता होगा कि मैं हर बार इनी संतों का बार बार कम प्रयोग करता हूँ, लेकिन जब यह सबद आपके पुर्ण हो जाएगे, और जब य जब लेने लगेंगे, जो संसार के जो कडवे रस हैं, संसार के जो कडवे वासनाइं हैं, उसे दू होते हुए, उस प्रमात्मा के उस अनत के उस प्रम्चेतन के उस रस के अंदर, अब समाते चले जाएगे, और धहन करते चले जाएंगे और जो जितना उस प्रमादमा की और बढ़ेगा उसको उतने ही प्राप्षिभूती चले जाएगी तो आपको अपने प्रते कहनभव से सीखना है और उस अदकार से प्रतास की और बढ़ना है जो ठो गया है सब कुछiãoशार उसको पाने के लिए पोसिस कर लिए है जाघना है जो नवी जा रफाया वो kupi हो इंहीं रहता च लगाht परकार के विशेवास नाए हैं, बिन बिन परकार के खेल असल रहे हैं, बिन बिन परकार पर जाल विशा हुआ है, जो जिस जाल के अंदर जो जहां पटता पनी रोक लिया देरा है, तो आगे में भी पज़ पाया हूं, प्योड है, जब चात ये बेडिया ने बड़ी मस्मू प्रेशानी नहीं होगी, फिर कोई दित्ता नहीं आ लेगी, फिर सब कुछ उस कर्मात्मा की मेर से आवास हुने लगेगा, उस परण जेतना का, उस परण परतास का, यां कोई दूसरा नहीं है, जान कोई पुस्ता के इंदर समाय होगा, यह सम्दों कमाया दाल नहीं है, जान कोई यह बरावब,